जय स्री राम, जय हनमान, ओम स्री हनुमंते नमा, हनमान जी का असिर्वाद सदा आप पर बना रहे, हनमान जी का असिर्वाद से आपका भग युदे हो, जीवन में सुक सम्रिधी सौ भग बने, आपका कल्यान हो, निश्चे प्रेम परतीत ते बिने करें सनमान, तेहीं के कार सकल सुब सित करे हनमान हनमान जी आपको भाग्य साली बनाए संकट से रच्छा करो हे महावीर हनमान संकट मोचन किरपानिधान जय हनमान जय जय हनमान 25 मई मंगलवार का दिन तुलारासिवारो आज ये सनी और मंगल का प्रभाव बुद्ध की छाया सुक्रे और राभू की द तुलारासिवारो आज दिन बहुत महत्पूर्ण है क्योंकि आज सुबह स्वाती नचत्र होगा तो दोपहर में विसाखा नचत्रे उसके बाद अनुराधा नचत्रे आज मंगलवार का दिन बड़ा भाग्य साली दिन है क्योंकि सुबह साथ बचकर छे मिनट तक वर्यान योग स्वाती नचत्र होगा इस दोरान आपकी रासी तुला पर राहू और सुक्र का परभाव होगा मंगल की छाया होगी बिरस्पती की दृष्टी होगी साथ बचकर छे मिनट के बाद जब विसाखा नचत्रे पड़िध योग आएगा तो आपकी रासी तुला पर विरस्पती का परभाव होगा सुक्रे और मंगल की दृष्टी होगी लेकिन अनुराधा नचत्र जब आएगा सिब योग के साथ तो आपकी रासी तुला पर सनी का परभाव होगा मंगल का परभाव होगा बुद्ध की छाया होगी सुक्रे और राहू की दृष्टी होगी आज मंगल वार का दिन तुला रासी वारों के लिए बड़ा भग्य साली सौभग्य साली दिन साबित होने वाला है क्योंकि मंगल और सनी का परभाव अनुराधा नचत्र में आपको उत्साही और लगन सील बनाएगा अपने उत्साह जोस के साथ आप जीवन की हर कटनाई पर बिजय प्राप्त करेंगे संघर्स करते हुए धन और संपत्ती कमाएगे आज अपने लच की प्राप्ती करेंगे जीवन में सौभग्य धन भग्य की बिद्धी होगी संघर्स करते हुए सफलता आपके जीवन को और भी सुन्दर बनाएगा आज उत्साह उमंग के साथ आप काम करेंगे नए नए काम करने में आपको ज़्यादा मजा आएगा पर आज आपको थोड़ा सा धानी रखनी होगी दोस्तों से धोखा मिलेगा धन कमाने की इच्छा प्रवल होगी तुला रासिवारों विस्तार से रासिफल जानने से पहले चलिये हम जानते हैं आज का सुम मूरत गरा नचत्र की दसा आज का पंचाम आज मंगरवार का दिन है 25 मई वैसाख मा सुकल पच की चतुर दसीती थी आज के दिन स्वाती नचत्रे विसाखा नचत्र और अनुराधा नचत्रे तीनों नचत्रे एक एक करके तुला रासि के जीवन में परवेश करेंगे जिसके कारण सनी और मंगल का प्रभाव सबसे ज़्यादा होगा बुद्ध की छाया होगी सुक्र और राहु की दिरिष्टी होगी अगर आपकी कुंडली को देखें तो इस समय राहु, सुक्रे, सुर्ज और बुद्ध आपकी रासि तुला के अस्टम भाव में गोचर कर रहें जबकि सनी का गोचर सुक्र स्थान में है, पर इस समय सनी वक्री चाल से गोचर कर रहा है, यानि सनी की चाल उल्टी है और आपकी रासि तुला पर सनी का अरहिया चल रहा है साथी विरसपती पंचम भाव में गोचर कर रहा है, वही मंगल नौवं भाव में गोचर कर रहा है, चंदरमा का गोचर आपकी रासि तुला के लगन पर है आज लगन में बैठा चंद्रमा जो आपकी रासी तुला का कर्मस्थान का स्वामी है भग्यस्थान पर मंगल को देख रहा है वहीं मंगल भग्यस्थान में बैठ कर आपकी रासी तुला के लगन पर अपनी पंचम दिरिष्टी बना रहा है जिसके कारण आज सौभाग्य धन आपके जीवन में बढ़ेगा प्यार और रिष्टे मजबूत होंगे आपके जीवन में सुक सम्रिद्धी के लिए समय सुभ है अपने लच की और आप आगे बढ़ते जाएंगे अपने जिवन में धन, सम्रिद्धी और अपने भाग्य से काम्यावी पाएंगे तुला रासिवाओ आज सुब मुरत सुबा सुबा ही आपकी रासि तुला पर बनने जा रही है सुबा पांच बचकर ब्यालिस मिनट के बाद जब आपकी रासि तुला पर सुख्र का परभाव सबसे जादा होगा स्वाती नचत्र में राहू और सुख्र जिस समय सबसे जादा परभाव साली होंगे उस समय आपके जीवन में आशा की एक नई खीरन दिखाई देगी का प्रवल होगी आपके अंदर कुछ प्राप्त करने का उत्सा होगा आज आपके अंदर जीवन में सुख और धन प्राप्त करने के लिए एक जुनून होगा क्योंकि ये समय संघर्च से सफलता देगा कर्म से सिध्धी देगा उत्सा से जीवन में सुख और धन की प्राप्ती होगी जिस भी काम को आप हात लगाएंगे उस काम में लाभी लाभ का योग बनेगा तुलारासिवारो आज का राहुकाल बारा बचकर 18 मिनट से दोपैर दो बचकर 1 मिनट तर राहुकाल के दौरान किसी भी सुख काम का सिरी गनेश ना करे आज दिन की सुरवात उत्तर दिशा की तरब से ना करे आपके लिए लखी कलर रेड होगा लखी नमबर 7 होगा तो आज सिब योग में जब अनुराधा नच्छत्र आएगा सनी और मंगल का प्रभाव सनी और मंगल का प्रभाव आपके भाग्य में सफलता और आसा की एक नई किरन को जाग्रित करेगा सफलता काम्याबी के लिए आप अपने उत्सा को बना कर रखें आपका आत्म विश्वास आपके जीवन में बहुत सुख और धन प्राप्थ होने में आपकी मदद करेगा आज भग्य साथ दे रहा है आज आप स्वभादि साली हैं क्योंकि आज विरस्पती भी आपकी रासी तुला पर अच्छे परिनाम देने वाला योग बना रहा है विरस्पती की दृष्टी आपकी रासी तुला के इंकम के घर पर है यानि एक आदस भाव पर विरस्पती की दृष्टी है और विरस्पती के ऊपर चंद्रमा का पंचम दृष्टी पर रहा है भाग्दि सौ भाग्य तरक्की समरिद्धी धन धान के लिए आज का दिन सुब है आज चंद्रमा का गोचर भी सुब है लग्न में बैठा चंद्रमा आज आपकी रासी तुला के सातने भाव को देख रहा है जिससे प्यार और प्रेम संबंद की एक नई शुरुवात होगी रिष्टे और प्यार में सुख मिलेगा जीवन में उनत्ती तरक्की के लिए मन की सांती आपको आगे बढ़ाएगा आज सनी और मंगल का प्रभाव है सनी के मित्रगरा बुद्ध सुक्र और राहु है भाग्य से बुद्ध सुक्र और राहु ये तीनों गरा आपकी रासी तुरा के अस्टम भाव में एक साथ गोचर कर रहा है वही मंगल जिसके मित्रगरा सुर्ज बिरस्पती और चंद्रमा है सुर्ज अस्टम में बुद्ध सुक्र और राहु के साथ बैठा है वहीं विरस्पती पंचमभाव में बैठा है और चंद्रमा लग्न में गोचर कर रहा है आज सिभ्योग में अनुराधा नचत्र में भग्य सो भग्ये जीवन का सुख धन आप प्राप्त करेंगे धन संपत्ती के लिए आज का दिन सुख है जीवन में प्यार और परिवार में खुसियों के लिए आज का दिन सुख है अगर आप मेहनत करें तो भग्ये अवस्चमकेगा जीवन में धन सम्रिधी अवस्प्राप्त होगी आज दिन की सुर्वात उतर दिशा की तरफ से ना करें आपके लिए लखी कलर रेड होगा लखी नमबर सेवन होगा आज मंगलवार का दिन है भग्योदय के लिए अपने संतान की उनत्ती के लिए नौकरी बैपार में तरक्की के लिए पजपर्तिष्ठा के लिए कारज छमता में तरक्की उनत्ती के लिए और अपनी इच्छा की पूर्ती के लिए आज आप हन्मान जी का दर्सन करें, हन्मान जी की पूजा करें मंगलवार का दिन हन्मान जी का आसिरवाद आपके जीवन में धन धान संपक्ति से परिपुन करेगा आपके जीवन में भग्य को बढ़ाएगा, संपक्ति उनक्ति देगा, जीवन की विगन बाधा परिसानी को दूर करेगा जीवन की हर समस्या हनमान जी के आसिरवास से दूर होगा तुला रासिवारो आज मंगलवार का दिन है अपने रासिफर को लाइक करें सस्क्राइब करें कॉमेंट बॉक्स में जै सिरीराम जै हनमान अवस लिखें तो तुरारा सिवारो आज अनुराधा नचत्र में सनी और मंगल का प्रभाव बुद्ध की छाया सुक्र और राहू की द्रिष्टी बुद्ध, सुक्र और राहू आज अस्टरम्भाव में जीवन में कुछ बड़ा, कुछ सुन्दर योग बना रहा है जो आपके जीवन में बड़ा बदलाव लेकर आएगा, आपके जीवन की दिसा, आपके जीवन की दसा को बदलेगा ये समय जीवन से संगहर्स को खत्म करेगा, अपने कर्म से अपने भग्य को आप बदलेंगे आज अपनी बुड़ी आदत को छोड़ कर आप अच्छी आदत को अपनाएं आत्म विश्वास के साथ काम करें तो साहस और सौभग्य मिलकर सफलता देगा तरक्की के नए रास्ते खुलेंगे धन आप कमाएंगे हनमान जी के आशिरवास से आपका जीवन सुभ, सुन्दर और सुखी होगा उज्वल भविस आज आपकी जीवन में बरी उपलब्दी और तरक्की आपको प्राप्थ होगी तो तुलार आसिवारों 25 मई मंगल वार का दिन बैसाक मा सुक्लपच की चतुर दसीती थी अनुराधा नचत्र में आज सनी और मंगल का प्रभाव, सुक्र और अभू की दिरिष्टी, बुद्ध की चाया आपके जीवन में उत्सा, स्वभग्य, उमंग, जीवन में धन कमाने की लालसा आज आपके जीवन में खुसी, सम्रिध्धी, सौभग्य, आज आपके जीवन में सब कुछ अच्छा होगा अनेक छेत्रों में आप सफलता प्राप्त करेंगे हनमान जी के आसिरवास से आत्मिस्वास से भरा हुआ दिन बड़ी सफलता और काम्याबी देगा जीवन की हर बादा हनमान जी के आसिरवास से दूर होगी जीवन का हर परिसानी का अंत होगा सुखी जीवन, सांत जीवन, सुन्दर जीवन आज सुख सुवधा का भोग करेंगे आज का दिन सुख सुन्दर, सुख संपत्ती देने वाला कल्यानकारी दिन है दिन की सुरुवात अच्छी होगी आप भाग विसाली होंगे आज बड़ी सफलता खुसकबरी भाग में धन संपत्ती का सुख और जीवन में खुसी को प्राप्त करेंगे धन संपत्ती बैभव से युक्त आज का जीवन होगा तो तुला रासिवारों अपने रासिफल को रोजाना जानने के लिए रासिफल को लाइक करें सस्काइब करें कॉमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देपता का नाम लिखें भागगे सो भागगे चमक रहा है भागगे के सितारे बुलंद हैं आज के लिए अतना ही फिर मिलें इसी रासी पल का अरजक्रम में तब तक के लिए मुझे आग्या दें आपका दिन सूभ हो जै स्री राम जै हर्मान संकट से रच्छा करो हे महावीर हर्मान संकट मोचन के पानिधान जै हर्मान जै जै हर्मान जै स्री राम जै हर्मान